ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज 2 अक्टूबर 2020 के महावाक्य हैं। शांति के सागर शिव बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, यह पुरुषोत्तम संगम युग कल्याणकारी युग है। इसमें ही परिवर्तन होता है। तुम कनिष्ठ से उत्तम पुरुष बनते हो। एकदम नीचे से बाबा उत्तम बना देता, श्रेष्ठ बना देते। प्रश्न है, इस ज्ञान मार्ग में कौन सी बात सोचने व बोलने से कभी भी उन्नति नहीं हो सकती है? उत्तर है, ड्रामा में होगा तो पुरुषार्थ कर लेंगे, ड्रामा कराएगा तो कर लेंगे। यह सोचने व बोलने वालों की उन्नति कभी नहीं हो सकती। यह कहना ही रॉन्ग है। तुम जानते हो अभी जो हम पुरुषार्थ कर रहे हैं, ये भी ड्रामा में नोंद है। पुरुषार्थ करना ही है, है ना, ये तो निश्चित है ना, करना ही है। सुबह उठना है, अमृत बेला योग करना है, खाना बनाना है। अब क्या तो ड्रामा में होगा तो उठ जाएंगे, ड्रामा में होगा तो खा लेंगे। तो ऐसा तो नहीं ना, पुरुषार्थ करना ही पड़ेगा, बिना किए तो कुछ भी नहीं होगा। और आज का गीत है, ये कहानी है दीवे और तूफान की, है ना। बाबा कहते हैं आत्मा रूपी दिए की रक्षा करनी है, माया के तूफान आएंगे, परिस्थितियां आएंगी, लेकिन तुम्हें घबराना नहीं है। अंतिम विजय देखो दिखाते ना गीत में, बहुत अच्छा गीत है कि अंतिम विजय उस दिए की हुई क्योंकि उसको भगवान पे संपूर्ण निश्चय था, विश्वास था। ओम शांति। ये है कलयुगी मनुष्यों के गीत, परंतु इनका अर्थ वो नहीं जानते हैं, है ना, केवल गीत बना दिया। यह भी तुम बच्चे जानते हो, तुम हो अभी पुरुषोत्तम संगम युगी। संगम युग के साथ पुरुषोत्तम भी लिखना चाहिए। बच्चों को ज्ञान की पॉइंट्स याद न होने के कारण फिर ऐसे ऐसे अक्षर लिखने भूल जाते हैं। ये मुख्य है। इनका अर्थ भी तुम ही समझ सकते हो। पुरुषोत्तम मास भी होता है, आजकल चल रहा है ना पुरुषोत्तम महीना, तो बाबा भी देखो याद दिला रहे बच्चे, पुरुषोत्तम महीना होता है। ये फिर है पुरुषोत्तम संगम युग। यह संगम का भी एक त्योहार है, ये त्योहार सबसे ऊंच है। तुम जानते हो अभी हम पुरुषोत्तम बन रहे हैं। उत्तम ते उत्तम पुरुष, ऊंच ते ऊंच, साहूकार से साहूकार नंबर वन कहेंगे लक्ष्मी नारायण को। शास्त्रों में दिखाते हैं बड़ी प्रलय हुई, फिर नंबर वन श्री कृष्ण पीपल के पत्ते पर सागर में आया। अभी तुम क्या कहेंगे कि नंबर वन है ये श्री कृष्ण, जिसको ही श्याम सुंदर कहते हैं। दिखाते हैं अंगूठा चूसता हुआ आया, बच्चा तो गर्भ में ही रहता है।
है, ऐसा थोड़े कोई अंगूठा चूसते हुए सागर में आएगा, है ना? तो पहले पहले ज्ञान सागर से निकला हुआ उत्तम ते उत्तम पुरुष श्री कृष्ण है है ना? इसलिए सागर में दिखा दिया, क्योंकि ज्ञान सागर शिव बाबा से हाँ उनके ज्ञान से निकला हुआ, समझ से जो बाबा ने ज्ञान सुनाया, उसका नंबर वन जो प्रथम रचना श्री कृष्ण। तो ज्ञान सागर से स्वर्ग की स्थापना होती है, उनमें नंबर वन पुरुषोत्तम ये श्री कृष्ण है। और ये है ज्ञान का सागर, पानी का सागर नहीं, प्रलय भी होती नहीं है। कई बच्चे नए नए आते हैं तो बाप को फिर पुरानी पॉइंट्स रिपीट करनी पड़ती हैं। ऐसे कोर्स वगैरह कराते हैं तो अब आप करा रहे, तीसरा चौथा दिन हो गया, हाँ, तो कोई नया आ गया तो ज़रूर है फिर रिपीट करनी पड़ती है। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, ये चार युग तो हैं। पांचवा युग फिर ये है पुरुषोत्तम संगम युग। इस युग में मनुष्य चेंज होते हैं, कनिष्ठ से सर्वोत्तम बनते हैं। जैसे शिव बाबा को भी पुरुषोत्तम व सर्वोत्तम कहते हैं ना, वह है ही परमात्मा परमात्मा। फिर पुरुषों में उत्तम है ये लक्ष्मी नारायण। इन्हों को ऐसा किसने बनाया, ये भी तुम बच्चे ही जानते हो। बच्चों को भी समझ में आया है, इस समय हम पुरुषार्थ करते हैं ऐसा बनने के लिए। पुरुषार्थ कोई बड़ा नहीं है, मोस्ट सिंपल है। सीखने वाले भी हैं, अबलाएं कुब्जाएं जो कुछ भी पढ़ी लिखी नहीं है, उन्हों के लिए कितना सहज समझाया जाता है। देखो, अहमदाबाद में एक साधु था, कहता था हम कुछ खाते पीते नहीं हैं। अच्छा, कोई सारी आयु खाता पीता नहीं, फिर क्या हुआ? प्राप्ति तो कुछ नहीं हुई। हाँ भाई, यही महिमा करेंगे वो महात्मा जी, देखो फल खाली पानी पे रहे, हाँ वो खाली हवा खा के रहे, लेकिन फायदा क्या हुआ? अपनी जीवन को श्रेष्ठ बनाए, दूसरे की बनाए, हाँ जीवन में सुख शांति आए, तब तो फायदा है। हम्म तो बाबा कह रहे सारी आयु उसने नहीं खाया पिया तो फायदा क्या हुआ? प्राप्ति तो कुछ भी नहीं हुई। झाड़ को भी खाना तो मिलता है ना, खाद पानी आदि नेचुरल उनको मिलता है। जैसे पेड़ पौधे होते तो पानी तो मिलता ही है, जिससे झाड़ वृद्धि को पाता है। उसने भी कोई रिद्धि सिद्धि पाई होगी, है ना। एक आज से पहले गांव में वहाँ खेत होता था ना, महात्मा लोग खा लेते थे, एक लटजीरा आता है तो वो खा लो तो भूख ही नहीं लगेगी। तो ऐसे बहुत है जो आग से पानी से चले जाते हैं, है ना। तपस्या किया का बहुत सालों बाम्बी में रहे, गुफा में बने रहे, धरती के नीचे बैठ गए, पानी में चल पड़े, तो उनसे फायदा क्या हुआ बाबा पूछ रहे हैं, है ना। तुम्हारा तो इस सहज राजयोग से जन्म जन्मांतर का फायदा है।
तुमको जन्म जन्मांतर के लिए दुखी से सुखी बनाते हैं। बाप कहते, बच्चे, ड्रामा अनुसार हम तुमको गुह्य बातें सुनाता हूँ। जैसे बाबा ने समझाया है, शिव और शंकर को मिलाया क्यों है? शंकर का तो इस सृष्टि में पार्ट ही नहीं है। शिव का, ब्रह्मा का, विष्णु का पार्ट है। ब्रह्मा और विष्णु का ऑलराउंड पार्ट है। शिव बाबा का भी इस समय पार्ट है, जो आकर ज्ञान देते हैं, फिर निर्वाण धाम में चले जाते हैं। बच्चों को जायदाद देकर खुद वानप्रस्थ में चले जाते। वानप्रस्थी बनना अर्थात गुरु द्वारा वाणी से परे जाने का पुरुषार्थ करना। परंतु वापस तो कोई जा नहीं सकते, क्योंकि विकारी भ्रष्टाचारी हैं। विकार से जन्म तो सबका होता है, ये लक्ष्मी नारायण निर्विकारी हैं। उन्हों का विकार से जन्म नहीं होता, इसलिए श्रेष्ठाचारी कहलाए जाते। कुमारियां भी निर्विकारी हैं, इसलिए उनके आगे माथा टेकते हैं। तो बाबा ने समझाया कि यहाँ शंकर का कोई पार्ट नहीं है। बाकी प्रजापिता ब्रह्मा तो जरूर प्रजा का पिता हुआ ना, शिव बाबा को तो आत्माओं का पिता कहेंगे, वह है अविनाशी पिता। यह गुह्य बातें अच्छी रीति धारण करनी है। जो बड़े बड़े फिलोसोफर होते हैं उनको बहुत टाइटल मिलते हैं। श्री श्री 108 का टाइटल भी विद्वानों को मिलते हैं। बनारस के कॉलेज से पास का टाइटल ले आते हैं। बाबा ने गुप्ता जी को इसलिए बनारस भेजा था कि उन्हों को जाकर समझाओ कि बाप का भी टाइटल अपने ऊपर रख बैठे हैं। देखो श्री श्री 108, वो तो जगत गुरु तो परमात्मा पिता है, उन्होंने मनुष्यों ने अपने ऊपर रख लिया। बाप को श्री श्री 108 जगत गुरु कहा जाता है। हम्म, माला की 108 की होती है ना माला भी, आठ रतन गाए जाते हैं, वह पास विद ऑनर होते हैं। हम्म, इसलिए उनको जपते हैं, फिर उनसे कम है 108 की पूजा करते। यज्ञ जब रचते हैं तो कोई हजार शालिग्राम बनाते, कोई दस हजार, कोई पचास हजार, कोई लाख भी बनाते हैं। मिट्टी के बनाकर फिर यज्ञ रचते हैं। जैसा जैसा सेठ अच्छे से अच्छा बड़ा सेठ होगा तो लाख बनवाएंगे। बाप ने समझाया है, माला तो बड़ी है ना, सोलह हजार एक सौ आठ की माला बनाते हैं, यह तुम जानते हो, है ना। बाबा ने कहा ये तुम बच्चों को बाप बैठकर समझाते हैं। तुम सभी भारत की सेवा कर रहे हो बाप के साथ। बाप की पूजा होती है तो बच्चों की भी पूजा होनी चाहिए। ये नहीं जानते कि रुद्र पूजा क्यों होती है। बच्चे तो सब शिव बाबा के हैं। इस समय सृष्टि की कितनी आदमशुमारी है, इसमें सब आत्माएं शिव बाबा के बच्चे ठहरे ना, परंतु मददगार सब नहीं होते।
इस समय तुम जितना याद करते हो उतना ऊंच बनते हो, पूजन लायक बन जाते हो। ऐसे और कोई की ताकत नहीं जो यह बात समझाए। इसलिए कह देते ईश्वर का अंत कोई नहीं जानते, बाप ही आकर समझाते हैं। बाप को ज्ञान का सागर कहा जाता है। <clears throat> तो जरूर ज्ञान देंगे ना, प्रेरणा की तो बात होती नहीं है। <clears throat> भगवान कोई प्रेरणा से समझाते हैं क्या? तुम जानते हो उनके पास सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान है, वह फिर तुम बच्चों को सुनाते हैं। <clears throat> यह तो निश्चय है, निश्चय होते हुए भी फिर भी बाप को भूल जाते हैं। बाप की याद ये है पढ़ाई का तंत्र। हम्म। याद की यात्रा से कर्मातीत अवस्था को पाना है, है ना। बहुत मेहनत है, इसमें ही माया विघ्न भी डालती है। पढ़ाई में इतने विघ्न नहीं आते। अब शंकर के लिए कहते हैं शंकर आंख खोलते तो विनाश हो जाता। अब ये कहना भी ठीक नहीं है। बाबा कहते ना मैं विनाश कराता हूँ ना वो करते हैं, ये रॉन्ग है। देवताएं थोड़ी पाप करेंगे। अब शिव बाबा बैठकर ये बातें समझाते हैं। आत्मा का ये शरीर है रथ, हर एक आत्मा की अपने रथ पर सवारी है। बाप कहते मैं इनका लोन लेता हूँ, इसलिए मेरा दिव्य अलौकिक जन्म कहा जाता है। अभी तुम्हारी बुद्धि में चौरासी का चक्र है। जानते हो अभी हम घर जाते हैं, फिर स्वर्ग में आएंगे। बाबा बहुत सहज करके समझाते हैं, इसमें हार्ट फेल नहीं होना चाहिए। कहते बाबा हम पढ़े लिखे नहीं हैं, मुख से कुछ निकलता नहीं है। तो बाबा कहते परंतु ऐसा तो होता नहीं है भाई, मुख तो जरूर चलता है ना, खाना खाते हो मुख चलता है ना, वाणी ना निकले ये तो हो नहीं सकता। बाबा ने बहुत सिंपल समझाया है। कोई मौन में रहते हैं तो भी ऊपर में इशारा देते हैं, इनको याद करो। देखो हैं, ये नहीं कह सकते हमको कुछ आता नहीं है। बाबा कहते अरे इशारे से समझाओ। हाँ, मुख बोलता तो है ही, खाते पीते सब कुछ करते, ऐसा थोड़े कि अगर बुद्धि में ज्ञान होगा तो जरूर वो समझा सकेगा। दुख हरता सुख करता वह एक ही दाता है। भक्ति मार्ग में भी दाता है तो इस समय में भी दाता है। फिर वानप्रस्थ में तो है ही शांति। हम्म, वानप्रस्थ माने ही वाणी से परे का स्थान, परम धाम, शांति धाम। बच्चे भी शांति धाम में रहते हैं। पार्ट नूंधा हुआ है जो एक्ट में आता है। अभी हमारा पार्ट है विश्व को नया बनाना। उनका नाम बड़ा अच्छा है, हेवनली गॉड फादर। बाप रचयिता है स्वर्ग का, बाप नर्क थोड़ी रचेंगे।
पुरानी दुनिया कोई रचते हैं क्या? मकान हमेशा नया बनाया जाता है। हाँ गरीब भी होगा तो उसको भी लीप पोत के अच्छा सा साफ कर लेगा, गंदे में पुराने में थोड़े रहेगा। शिव बाबा नई दुनिया रचते हैं ब्रह्मा द्वारा, इनको पार्ट मिला हुआ है। यहाँ पुरानी दुनिया में जो भी मनुष्य हैं सब एक दो को दुख देते रहते हैं। तुम जानते हो हम हैं शिव बाबा की संतान। फिर शरीरधारी प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे हो गए अडॉप्टेड। हमको ज्ञान सुनाने वाला है शिव बाबा रचयिता, जो अपनी रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाते हैं। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट ही है यह बनना। मनुष्य देखो कितना खर्चा कर मार्बल आदि की मूर्तियां बनाते हैं। यह है ईश्वरीय विश्वविद्यालय, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी। हाँ, सारी यूनिवर्स को चेंज किया जाता है। उन्हों के जो भी कैरेक्टर्स हैं सब आसुरी, आदि मध्य अंत दुख देने वाले हैं। ये है ईश्वरीय यूनिवर्सिटी। ईश्वर बाबा ने कहा ईश्वरीय विश्वविद्यालय एक ही होता है जो ईश्वर आकर खोलते हैं, जिससे सारे विश्व का कल्याण हो जाता है। तुम बच्चों को अब राइट और रॉन्ग की समझ मिलती है, और कोई मनुष्य नहीं है जो समझाते हों, हम्म, और कोई मनुष्य समझते भी नहीं है। बाबा ने कहा ये राइट रॉन्ग की समझ हम्म, तुम बच्चों को है और कोई मनुष्य नहीं जो समझता हो। राइट रॉन्ग को समझाने वाला एक ही राइटियस होता है, जिसको ट्रुथ कहते हैं। बाप ही आकर हर एक को राइटियस बनाते हैं। राइटियस बनेंगे तो फिर मुक्ति में जाकर जीवन मुक्ति में आएंगे। ड्रामा को भी तुम बच्चे जानते हो, आदि से लेकर अंत तक पार्ट बजाने नंबरवार आते हो। यह खेल चलता ही रहता है, ड्रामा शूट होता जाता। ये एवर न्यू है, ये ड्रामा कभी पुराना नहीं होता। और सब नाटक आदि विनाश हो जाते हैं। ये बेहद का अविनाशी ड्रामा है, इनमें सब अविनाशी पार्टधारी हैं। अविनाशी खेल व मांडवा देखो कितना बड़ा है। बाप आकर पुरानी सृष्टि को फिर नया बनाते हैं। ये वह सब तुमको साक्षात्कार होगा। जितना नज़दीक आएंगे फिर तुमको खुशी होगी, साक्षात्कार करेंगे, कहेंगे अब पार्ट पूरा हुआ। ड्रामा को फिर रिपीट करना है, फिर नए सिर पार्ट बजाएंगे जो कल पहले बजाया है। हाँ, इसमें जरा भी फर्क नहीं हो सकता। इसलिए जितना हो सके तुम बच्चों को बहुत ऊंच पद पाना चाहिए। पुरुषार्थ करना है, हाँ, मूंझना नहीं है।
ड्रामा को जो कराना होगा वो कराएगा, ये कहना भी रॉन्ग है। हमको तो पुरुषार्थ करना ही है। तो ऐसे बोल नहीं बोलने, जो ड्रामा में होगा, जो नसीब में होगा, हो जाएगा। बाबा कहते नहीं, ये शब्द नहीं बोलना, पुरुषार्थ तो करना ही है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, बेहद दिल से मीठे बाबा का शुक्रिया। हाँ, धारणा के लिए मुख्य सार है। फर्स्ट पॉइंट है, पढ़ाई का तंत्र सार बुद्धि में रखकर याद की यात्रा से कर्मातीत अवस्था को पाना है। ऊंच पूजनीय बनने के लिए बाप का पूरा पूरा मददगार बनना है। सेकंड पॉइंट है, सत्य बाप द्वारा राइट रॉन्ग की जो समझ मिली है उससे राइटियस बन जीवन बंध से छूटना है, मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्षा लेना है, है ना। मुक्ति परम धाम, जीवन मुक्ति अपना स्वर्गिक सुख की दुनिया। आज का वरदान है, प्यारे बाबा ने कहा, <clears throat> संगम युग की सर्व प्राप्तियों को स्मृति में रखकर चढ़ती कला का अनुभव करने वाले श्रेष्ठ प्रालब्धि भव। बाबा ने कहा परमात्मा मिलन व परमात्मा ज्ञान की विशेषता है अविनाशी प्राप्तियां होना। ऐसे नहीं कि संगम युग पुरुषार्थी जीवन है और सतयुगी प्रालब्धि जीवन है। संगम युग की विशेषता है एक कदम उठाओ और हजार कदम प्रालब्ध में पाओ। तो सिर्फ पुरुषार्थी नहीं लेकिन श्रेष्ठ प्रालब्धि हैं। इस स्वरूप को सदा सामने रखो। प्रालब्ध को देखकर सहज ही चढ़ती कला का अनुभव करेंगे। पाना था सो पा लिया, यह गीत गाओ। हम्म, बाबा ने कहा ना पहली बार जब हाँ, बाबा ने अपना बिजनेस सब वाइंड अप किया और हाँ, बहुत आराम से बड़े खुशी से बाबा ने कहा पाना था सो पा लिया, और क्या बाकी रहा। हाँ, जिसकी तलाश थी देखो वो मिल गया भगवान, और क्या चाहिए। ये गीत गाते रहो, है ना। घुटके और झुटके खाने से बच जाएंगे। हाँ, झुटका एक नींद का आता है, आलस का, और घुटका संशय का।
है ना, जैसे पानी में व्यक्ति घुस जाता है मानो तो घुट घुट हुच हुच करता है तो ऐसे ही जब संशय बुद्धि बन जाते तो घुटके आते हैं, है ना, नींद के झुटके आते हैं। बाबा करे दोनों से बच जाएँगे जब ये गीत गाते रहेंगे, पाना था सो पा लिया। हम्म। आज का स्लोगन है, ब्राह्मणों का श्वास हिम्मत है, जिससे कठिन से कठिन कार्य भी आसान हो जाता है। और ये मातेश्वरी जी के आगे अनमोल महावाक्य हैं, मम्मा ने सुनाया, मुक्ति और मोक्ष। आजकल मनुष्य मुक्ति को ही मोक्ष कहते हैं। वो समझते हैं जो मुक्ति चाहते हैं वो जन्म मरण से छूट जाते हैं। <clears throat> वो लोग तो जन्म मरण में ना आना इसको ही ऊंच पद समझ लेते हैं, वही प्रारब्ध मानते हैं। जीवन मुक्ति फिर उसको समझते हैं जो जीवन में रहकर अच्छा कर्म करते हैं, जैसे धर्मात्मा लोग हैं, उनको ही, उन्हों को ही जीवन मुक्त समझते हैं। बाकी कर्म बंधन से मुक्त हो जाना वो तो कोटों में से कोई विरला ही समझते हैं। अब ये है उन्हों की अपनी मत, लेकिन हम तो परमात्मा द्वारा जान चुके हैं कि जब तक मनुष्य पहले विकारी कर्म बंधन से मुक्त नहीं हुआ है तब तक आदि मध्य अंत दुख से छूट नहीं सकेंगे, है ना। पांच विकारों के वशीभूत जो घर परिवार बनाया उसमें बंधन में बंधे, है ना, बाबा कह रहे उसको बुद्धि से पहले हटो, है ना, उससे छूटना है। तो इससे छूटना ये भी एक स्टेज है। तो भी पहले जब ईश्वरीय नॉलेज को धारण करे तभी उस स्टेज पर पहुंच सके, और उस स्टेज पर पहुंचाने वाला स्वयं परमात्मा चाहिए, क्योंकि मुक्ति जीवन मुक्ति देते वो हैं। वो भी एक ही समय आए सबको मुक्ति जीवन मुक्ति दे देता है। जिसको जो चाहिए ले जाओ, हाँ, मुक्ति चाहिए चलो परम धाम, लेकिन छूटना तो पड़ेगा ना, नष्टो मोहा बनना ही पड़ेगा। बाकी परमात्मा कोई अनेक बार नहीं आते, और ना कि ऐसा समझो कि परमात्मा ही सब अवतार धारण करते हैं। कई कहते हैं ना भगवान के ही वो अवतार हैं, राम जी आए श्री कृष्ण आए तो सब परमात्मा के अवतार थे। तो मम्मा ने क्या कहा कि परमात्मा अनेक बार नहीं आते हैं, और ना ऐसा समझो कि परमात्मा ही सब अवतार धारण करते हैं। तो ये हमें समझ से चलना है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।